Good morning class, welcome to your channel, knowledge oriented, हम सब की बात चल रही थी, discuss कर रहे थे, हम लोग सीख रहे थे, नया, क्या, class 8 का chapter 1, crop production and management, part 1 में आपनों कुल ने देखी लिया होगा, introduction मैंने आपको content बताई दिया था, हम लोग क्या पढ़ेंगे, यह आपका part 2 है, तो बिना time waste किये, शुरू करते हैं, चलिए 1.2 पे हम आ चुके थे, खारीफ और रावी क्रॉप खतम हो चुका था, बात हो चुकी थी, खारीफ क्रॉप का आपका कहानी था, रेनी सीजन वाला, जून से सेप्टेंबर तक होता था, पैड़ी में, स्वैबीन, ग्राउन ना थी, आपके खारीफ क्रॉप में आते थे, मार्च तक का मेहना है, यह है, विंटर सीजन के अंदर आते हैं, यह रावी क्रॉप यानि की ठंड में उगते हैं, खारीफ क्रॉप गर्मी रेनी सीजन यानि की बरसात के मौसम वाले हैं, वीड ग्राम, पी, मस्टर्ड, लिंसी, लिंसी आपको बताया था, मैंने की यह ति चले देखे, बिसाइड दीज, इसमें वन बताया था कि पल्सेस और जो वेजटेवल्स थे, यह आपके गर्मियों में भी उगते हैं, ठीक है, यह एक पॉइंट इसके अंदर गिवें था, तो इसको गर्बिया धियान रखेगा, चले आते हैं यहां पर, बेसिक प्रैक्ट प्रैक्टिस करेंगे, बैट कैसे प्रकड़ते हैं, बॉल कैसे फेकते हैं, 4 रन, 6 रन, किस तरीक से स्ट्रोक लगाएं यहीं तो वही बेसिक प्रैक्टिस यहां पर, तो फार्मर जो हैं, वह कुछ चीजों का ध्यान रखते हैं, उन चीजों को वह फॉलो करते हैं, करते हैं और उन चीजों का वो कुछ चीज जो हैं इसके अंदर आएंगी जो important जैसे soil है अगर irrigation का facility पानी वानी हो गया देना और क्या कह सकते हैं और आपका जैसे किस तरीक से maintain करें crops को उन्हें कीट मकोडे ना खा जाएं insect pest ना खा जाएं waste ना हो जाएं इन सब चीजों को किस तरीक से step by step करते हैं तो वह आपके इसमें basic practice of crop production के अंदर आता है तो अब आगे देखते हैं फटा फट फट फिर चलिए शुरू कर बेसिक practices of crop production इसमें पहले ही आ गया भोजू यहां पर आगे question लेकर अरे या चलो कोई नहीं question लेखते हैं why paddy cannot be grown in winter season paddy जो है आप winter season में क्यों grow नहीं कर सकते आपको यह मालूम होगा कि paddy खारीफ crop है खारीफ crop के अंदर आता है और जो यह खारीफ crop होते हैं वो आपके बरसात के मौसम में ही उगते हैं बरसात के मौसम में अगर उग रहे हैं तो यानि की paddy को more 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 यानि की पानी की मात्रा जादा चाहिए होगी समझे है चलिए ठीक है आगे देखते हैं अब यहां पर देखिए अब यह पहली क्या पूछ रही है पहली अच्छा बता रही है पहली बोलती है भुजू का अंसर देते हुए कि paddy requires a lot of water therefore it is grown only in rainy season चलिए तो हमने समझ लिए चलो पहली भाई काम होगी है हमारा आगे देखते हैं cultivation of crops involve several activities undertaken by farmer over a period of time यानि कि जो crop का cultivation है उसके लिए farmer कुछ steps follow करते हैं या फिर अगर हम बोलें तो कुछ activities का वो चैन करते हैं और वो activities का चैन करने का मतलब है रिगार्ड करते हैं उन activities को undertake करते हैं क्योंकि जिससे उनकी crop की production हाई हो और चैन क्रॉप की production हाई बोलते हैं तो वहाँ पे crop की yield होते है yield का मतलब होते है उपज ना उपज ठीक है उपज ठीक है ये उपज कहने का मतलब involve several activities taken farm period okay you may find that these activities are similar to those carried out by a gardener or even by you when you grow ornamental plants ornamental का मतलब हो आप ornamental को आप ornament से relate कर लीजे और आपको पता है कि ornaments तो हम लोग पहनते हैं यानि कि क्या है अपने लिए यूज करते हैं तो ornamental plants in your house लिखाए तो हम क्या कह सकते हैं घरेलू plant कह सकते हैं घर में उगाने जाए जाने वाले पहुत है ठीक है इस activities or tasks are referred to agricultural practices और जो की नीचे आपके यह साथ के साथ given है और यह एक एक करके आगे हम पढ़ेंगे भी पूरे explain form में मगर यहां पे आपको सबसे पहले में इन चीज़ों के बारे में बता देता हूं अच्छे से थोड़ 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 क्या क्या है पहला है preparation of soil दूसरा है sowing तीसरा है adding manure and fertilizer फोर्ट है irrigation और फिफ्ट है protection from weeds 6th है harvesting 7th है आपका storage मैं यहां पर आपको कुछ चीज़े बता देता हूं जब आप यह आगे पढ़ेंगे तब आपको बहुत ही जादा सहूलियत होने वाली है पहला हम लिखते है preparation of soil उसके बारे में फस्ट ऐसे लिखके कर रहा हूं आप यहां समझ रहोंगा कि मैं यहा preparation of soil के बारे में कहने का मतलब soil को prepare करना अब soil को prepare सिर्फ आप समझ दीजे कहानिया में इसको पूरा पढ़ें गई है पैर अगर बाद में पूरा ठीक है preparation of soil को prepare करना अब farmer अगर soil को prepare कर रहा है तो उसमें वह moisture content देखेगा अब उसके अंदर कहीं मोटे मोटे पत्थर तो नह life नहीं कर पाएगा और क्या हो जाएगा एक सामय के बाद उसका seed seed जो अब वह बोएगा उसका खतम हो होता है rot हो जाएगा रोट मतंब सर जाएगा यह कहने का मतलब है ठीक है अर यह तो Pokemon बने लगता है चलो आगे देखते है sowing, sowing का क्या है यहां पर, sowing का कहने का मतलब है, जो वो seed का चयन कर रहा है, seed, seed का मतलब यह अच्छे क्वालिटी के है की नहीं, उनका क्वालिटी कैसा है, खराब क्वालिटी होगी तो वो तो बढ़ेगा ही नहीं, उसमें अंकुर फूटेंगा ही नहीं, अंकुर कहने का मतलब जैसे आपको यह seed होता है, मानले यह कोई seed है किसी का, और start जो होता है, germination आप लोगों न बढ़ा रहता है, तो यहीं वो मैं कहा रहा हूँ, अंकुरी थोने starting जो यह phase है, ठेक है, germination, इन चीजों का ध्यान देगा, seed की quality को वो देखेगा, third adding manure and fertilizer का मतलब, manure fertilizer का add करेगा, जब वहाँ पे nutrient की कमी हो जाएगी, किस में, मिटी में, okay, fourth irrigation, irrigation में वो पानी का देखेगा, क कि पानी सही सवाई पहुच रहा है, कि नहीं पानी को उसको मिल रहा है, कि नहीं पानी, कि वो आगे ग्रो हो सके, नहीं तो पता चले, गरम, गरम, गरमी बढ़ गई, और सारे पानी मुर्जा के, खतम, वही खेल, चली आगे देखे, fifth देखे, protection from weeds, weed का मतलब होता है, वो unwanted plants या undesired plants, undesired plants का मतलब हो गया, कि वो पौधे, जो कि उस पौधे की nutrient को use करते हैं, सक कर लेते हैं, और उसको grow होने में, मदद नहीं करते हैं, यानि कि other than, वो crops, ठीक है, वहाँ मान लिजा, अगर हम wheat का crop उगा रहे हैं, एक field में, crop of wheat है, तो वहाँ पे कोई दूसरा चोटा मो आगे देखते हैं, 6th में harvesting, अब जब उपज हो गई, अच्छे yield हो गई, तो उसकी जो कटाई करेंगे, सिकल का, सिकल टूल का use करके, किस तरीके से करेंगे, ठीक है, और उसके बाद उसको जो store करेंगे, सिलोस में, सिलोस एक बड़ा-बड़ा इस तरीके का container होता है, और grainries में खाद बंडार में देखेंगे, आपने बोरे पड़े रहते हैं, से धड़ा-धड़ा-धड़ा-धड़ा तो ये इन सब चीज हो के हम बारे में बात करेंगे, अब देखें, ये session में इसका part 2 को यहीं end कर रहा हूँ, क्योंकि देखें, preparation of soil की जो बात कर रहे हैं हम लोग उसके बाद मैं आपको दिखा रहता हूँ, कि second में, preparation of soil, उसके जो sowing की बात होगी, sowing में ही आपके, आप लोग देखेंगे, उससे पहले ही कि agriculture implementation में काफी तरी, अलग अलग तरीकी के tools यूज किया गया है, जैके cultivator था, peach ship logging था, और sowing में ही आपका selection of seed, जो मैंने बताया ह और किस प्रकार के tools का use करना है, वो देखेंगे, sowing में, तो यह सब अपने में, अपने में ही बड़ा पैरा है, तो इसको cover करने में, video जाएगी लंबी, और आप board ना हो, तो इसलिए हम इसको यहीं band करते हैं, ठीक है, क्योंकि इसके बड़े-बड़े पैरा है, तो ठीक है, मिलते हैं फिर next video में, okay, next part में, तब तके लिए learn, grow and succeed, thank you.